नमस्कार दोस्तो, मैं हूँ गोपल, अमारा चनल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं तंदूर मेरिनेशन का बार तंदूर में जो बैसिक मेरिनेशन है, रेड मेरिनेशन आज बात करेंगे इस वीडियो में तो दोस्तो आप लुग देखते रहे हैं इस वीडियो को लासा है अज हम बानाने जा रहे हैं तंदूर मेरिनेशन बानाने के लिए इंक्रीटियांस तो बहुत सारा चाहिए कस्मेरी चिल्दी को लाल का रोल नाहे के लिए मस्टार हन जूटते हैं आप सब लोगों को पता यह होता है कस्मेरी चिल्दी पा परकॉ मस्टार के साथ मिलाएंगे हाद अच्छा स्ल आई है तो इसमें आच्छा रेड कलर आएगा तो इसमें आच्छा लाने के लिए बाच कासीमरी चिलि में आच्छा करा आएगा तो आप defenders गरन करके कम कास्मीरी चिनी में डालेंगे भी तो होगा उसमें गछा काला याज़को Rain अलीबारा अभ़ण पर स्टीन कम अब हरको आपको रहा है और थे necessity तो आप लोग देख रहे हैं यह इसको रेडी हो गया आप हम लोग आफ करेंगे यह है जिंजर का लिक पेस्ट तो जिंजर का लिक पेस्ट आपके तो इसको मिक्स कर लेता है तो जिंजर का लिक पेस्ट डाल दिया अब हम डालेंगे रोस्टेट जीरा पाउडर तो यह देख रहे हैं रोस्टेट जीरा पाउडर यह है वाइट सॉल्ट यह आप देख रहें ब्लाक सॉल्ट तो वाइट सॉल्ट ब्लाक सॉल्ट डाल दिया अब हम डालेंगे म्टेज चाथ मस्टाइब अब हम डालेंगे होम मेट गरम मसाला पाउडर आप देख रहे हैं कास्तुरी मेथी पाउडर इसको रोस्टेट अच्छा पाउडर कर लिया हुआ तो यह है कास्तुरी मेथी पाउडर तो अब हम डालेंगे थोड़ा सा स्याला डाल ढाल या रिभाइन और भी डाल सेकते हैं तो जब हम काबाः के लिए मसाला बना रहे हैं तो स्याला डाल डालेंगे क्योंकि हमने पहले मास्टर अल डाल चुका हूँ तो आभी शेलाष और डालेंगे तो आछा रहेगा, क्योंकि daha master oil डालने से तो कड़ूआपन आता है, बिक्तंड़ आता है, या तिखा आता है, तो अच्सा टेस्ट में आता है, तो इसमें आगा दोनों oil मिला के डालेंगे तो आच्छा है तो आझा है। इसमें बहु घीजया काली, पेश्ट, सब भुना हुआ मसाला सब टाला का तो इसको अच्छा से मिक्स करें तो आप इसको अच्छा से मिक्स करेंगे अभर aymmu schema अच्छा कर देटा लेगा तो दोस्तों आब हम डाल रहे हैं एड करें यह हैंग काड है तो इसको फिल्टर करके पहले से रखा हुआ था तो कबब के लिए बैसिकली फिल्टर वाला दही चाहिए तो आब हम इसमें मिलाएंगे तो आप लोग सोचेंगे जे दही का हम लोग पहले जिसको बनाना हो मसाला तो पहले दही का अंदजा लागाते हैं तो कितना दही का हम लोग मसाला बनाते हैं तो उस हिसाब से पहले से हम लोग अपना अंदज से मसाला डालते हैं कॉंटिटी का मसाला कॉंटिटी तो इसको हम कि इष निअ अपने अपना हाथ से मानाने का मज़ा तो आलाग ही होता है, और जबता कोई खनपर हाथ ना ना लगे तो उसका जो टेस्ट होता है वो टेस्ट भी बराबर नहीं हादा जाहिए आप इतने स्पून लागाए विस्क लगए यह भी लगए तो देख रहे हैं इसको अच्छा से मैस करना पड़ेगा तो अच्छा से जब को मैस नहीं करेंगे तो जो मसाला है जब तक अच्छा से मिक्स हो जान दोस्तो इसमें मैंने जो इंगिरिडियंस मसाला डला आप चाहे तो इसमें ज्यादा से करने के लिए ग्रिंचिली पेष्ट यूज कर सकते हैं तो दोस्तो यह था मेरा बैसी कि मसाला क्यूंकि यह बैसिक मसला का बेस रखके हम कुछ भी कबाब बना सकता हम जब कभी दूसरे कुछ कबाब बनाएंगे तो यह मसला का साथ थोड़ा-थोड़ा डिफ्रेंट आप मसला एट करके इसको मॉडिफाइब करके कबाब बनाएंगे अगे में यह इसक कोई कमी नहीं है तो आप फैसा बनाए और आप आप जैसे भी डाले, तो यह अच्छा ही रेट है, अनली यह मसाला डालके आपको इसको मॉटिफाई करना पड़ता है, क्योंकि यह है बैसिक कंदुरी मसाला है, तो आप ऐसे बना सकता है, मैं चाहूं का कोई होटेलियोर स्टुडेंट या कोई ट्रेनी या कोई कॉमिती, आप लोग करें, यह तो मेरा यह पहली एक रिसीपी है, ऐसे रेट मसाला बहुत सारा रिसीपी है, तो यह लंबर वन रिसीपी है, और लंबर टू रेट मसाला रिसीपी बालाने के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगा, क्योंकि रेट मसाला का बहुत ही कि एक एक ग्रेप का है तो इसमें जैसे कि मैंने कास्मीरी एक शीली डाला नेक्स वीडियो में कास्मीरी एक शीली पेस्ट करके दूसरा तरीका से बाता हुआ उसके लिए आप लोग हमारे वीडियो को देखते रहें और हमारा चनल को फॉलो किजिए क्योंकि इसमें नए करते वाला हुँ आप लोग के लिए अगर दोस्तों आपका हमारा इस चनल पर इस वीडियो आठ्चा लगा तो आप एक लाइक किजिए शेयर किजिए मैं हुआ आपका से भुपाम और नीचे कॉमेंट बॉक्स में लिखते जरूर बतागाए